Welcome to study 24 Udaipur. आज की इस क्लास में हम पब्लिक फाइनेंस, जिसमें हम केंद्र और राज्य सरकार के बीच में जो वित्तीय संबंध होते हैं उससे संबंधित लगभग 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे। आज का जो हमारा सबसे प्र, पहला प्रश्न उसको देखिए, केंद्र और राज्य सरकार के बीच वित्तीय संबंधों की व्याख्या भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केंद्र और राज्य सरकार के बीच में अगर हम वित्तीय संबंधों की बात करें तो संविधान में इसका उल्लेख किया गया है और कौन से एक्ट में किया गया है? 264 से 293 के बीच में जो एक्ट बने हुए हैं उसके अंतर्गत, ठीक है। और इस एक्ट में एक तरह से क्या है कि ऐसे विषय क्रियाकलाप जो राष्ट्रीय स्तर के हैं उन पर टैक्स कौन लगाएगा? केंद्र सरकार। और जो विषय राज्य स्तर पर हैं उन पर टैक्स लगाने का जो अधिकार है वो राज्य सरकार को प्राप्त होगा। और शेष विषय मतलब जिसका संविधान में उल्लेख नहीं किया गया है उन पर टैक्स लगाने का जो अधिकार है वो किसके पास में होगा? केंद्र सरकार के पास में होगा, ठीक है, उसके ऊपर वो निर्णय लेगी। दूसरा प्रश्न है, वे कर जो केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाते हैं किंतु उनकी वसूली और उनका उपयोग राज्य सरकार द्वारा किया जाता है, ठीक है, कौन लगा रहा है? केंद्र सरकार, ठीक है। जो टैक्स केंद्र सरकार लगाती है लेकिन उनकी वसूली, उनको इकट्ठा करने का काम और उपयोग करने का जो काम है वो किसके द्वारा किया जाता है? राज्य सरकार के द्वारा। तो ये संविधान की धारा 268 में इसका उल्लेख किया गया है। और ऐसा जो शुल्क है वो कौन सा है? स्टाम्प शुल्क। करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। जो कर केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है लेकिन उनको इकट्ठा कौन करता है? वसूली करने का काम, प्रयोग करने का जो काम है वो किसके द्वारा किया जाएगा? राज्य सरकार के द्वारा। बाकी अगर हम सीमा शुल्क की बात करें तो जो सीमा शुल्क होता है वो केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है और जो संपूर्ण आय होती है वो भी किसकी होती है? केंद्र सरकार की होती है। जो उत्पाद शुल्क होता है वो भी केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है और संपूर्ण आय पर भाग जो होता है हिस्सा, ठीक है, वो भी किसका होता है? उपयोग करने का काम आ, केंद्र सरकार का किया जाता है। कृषि पर आय जो लगता है वो राज्य सरकार का विषय होता है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए होगा। फिर अगला प्रश्न देखिए, वे कर जो केंद्र सरकार द्वारा आरोपित एवं संग्रहित किए जाते हैं, ठीक है, कौन लगाता है? केंद्र सरकार। इकट्ठा भी कौन करती है? केंद्र सरकार। लेकिन उनका उपयोग जो है वो केंद्र सरकार के द्वारा ही किया जाता है।
ठीक है, कर कौन लगाती है टैक्स? केंद्र सरकार। इकट्ठा भी कौन करती है? केंद्र सरकार ही करती है। तो ऐसे टैक्स जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? जैसे इनकम टैक्स हो गया, ठीक है, एग्रीकल्चर इनकम के अलावा, कृषि आय के अलावा जो आयकर होता है, निगम कर हो गया आपका, आ, सीमा शुल्क हो गया, कस्टम ड्यूटी जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के जो कर होते हैं, जैसे टर्मिनल टैक्स हो गया, ये टैक्स कौन लगाती हैं? केंद्र सरकार लगाती हैं, और उनसे संपूर्ण आय जो प्राप्त होती है वो भी किसकी होती है? केंद्र सरकार की होती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा जो करेक्ट आंसर है, ठीक है, वो कौन सा हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी हो जाएगा। जो सीमा शुल्क होता है, कस्टम ड्यूटी, आयात निर्यात के ऊपर जो टैक्स लगता है वो केंद्र सरकार के द्वारा आरोपित किया जाता है, संग्रहित किया जाता है, और पूरा उपयोग जो है वो भी केंद्र सरकार के द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सर्वप्रथम व्यय कर एक्सपेंडिचर टैक्स की बात की गई है, लगाने का सुझाव किसके द्वारा दिया गया? बिल्कुल सिंपल सा है, व्यय कर की जो बात है, ठीक है, व्यय कर लगाने का जो सुझाव है वो एन काल्डोर के द्वारा दिया गया। Correct answer option B. अगला प्रश्न देखिए, केंद्र सरकार का गैर कर राजस्व स्रोतों में शामिल हैं। देखिए केंद्र सरकार की जो आय होती है उनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो आपका होता है कर राजस्व, जितने भी टैक्स लगते हैं उन टैक्स से जो रेवेन्यू मिलती है, आय मिलती है, वो कर राजस्व में आ जाएगा। कर राजस्व के अतिरिक्त जो भी सरकार पैसा कमाती हैं या सरकार के पास में जो पैसा आता है उनको हम क्या कहते हैं, गैर कर राजस्व कहते हैं। तो गैर कर राजस्व की अगर हम बात करें, ठीक है, गैर कर राजस्व का मतलब क्या हो गया, टैक्स के अलावा सरकार के पास में पैसा कैसे आ सकता है, जैसे कोई सरकारी उद्यम है, ठीक है, सरकारी उद्यम जैसे कि आपका रेलवे हो गया, तो रेलवे से जो इनकम मिलेगी वो किसमें होगी, गैर कर राजस्व में आएगी। पोस्ट और टेलीग्राफ जो होता है, ठीक है, वो भी सरकार के अंडर में है, तो उनसे जो प्राप्त आय होगी वो भी गैर कर राजस्व में आएगी। केंद्रीय उपक्रमों से जो प्राप्त लाभ होते हैं, केंद्र सरकार का कोई उपक्रम है उनसे जो प्रॉफिट हो रहा है वो भी गैर कर राजस्व में आएगा। प्रसारण संबंधी जो अधिकार दिए जाते हैं ये सारे कोई भी टैक्स का प्रकार नहीं है, ठीक है, लेकिन केंद्र सरकार की आय का स्रोत है। तो चारों जो हैं वो सही हैं, गैर कर राजस्व में आएगा, ठीक है। कर राजस्व में आपके कौन से आ जाएंगे, जितने भी टैक्स हैं, जैसे कि कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, निगम कर, सर्विस टैक्स हो गया, सेवा कर, इनकम टैक्स हो गया, आयकर, कस्टम ड्यूटीज हो गई, ठीक है, ये सब एक तरह से क्या है, टैक्स रेवेन्यू में आएगा। लेकिन गैर कर राजस्व में ये सारे ऑप्शन आपके सही है, तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न देखिए, राज्य सरकार को गैर कर राजस्व के रूप में प्राप्त स्रोत हैं। ठीक है, राज्य सरकार की बात की गई है तो राज्य सरकार को जैसे कि टैक्स के रूप में अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर टैक्स लगा सकती हैं, जो भूमि होती हैं, भवन होते हैं उनके ऊपर टैक्स लगा सकती हैं। ठीक है, जो सेल टैक्स होता है बिक्री कर, ठीक है, वो लगा सकती हैं। विलासिता की जो वस्तु होती है उन पर कर लगा सकती हैं। टोल टैक्स होता है जैसे, ठीक है, वो लगा सकती हैं। जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं अखबारों में दिए जाते हैं, जैसे विज्ञापन है, उनके ऊपर टैक्स लगाते हैं। तो ये राज्य सरकार की आय के स्रोत है, लेकिन ये सारे टैक्स रेवेन्यू हैं। गैर कर राजस्व की अगर हम बात करें तो गैर कर राजस्व में क्या आ जाएगा? वन संबंधित आ जाएगा, ठीक है, वनों से हो सकता है, सिंचाई के साधनों से हो सकता है, ठीक है, सिंचाई हो गया आपका। प्रसारण संबंधी ये तो केंद्र सरकार का है, तो यहाँ पे आपका केवल पहला और दूसरा ऑप्शन ही सही है, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। ठीक है, राज्य सरकार की जो गैर कर राजस्व उसमें आपका वन, सिंचाई, जो गहरे समुद्री क्षेत्र होते हैं उसमें जो मछली पालन किया जाता है, ठीक है, जो वाणिज्यिक औद्योगिक उपक्रम होते हैं जो राज्य सरकार के अंडर में आते हैं, उनके ऊपर जो पैसा प्राप्त होगा राज्य टैक्स के अलावा, ठीक है, वो सारा कौन सा है? गैर कर राजस्व। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए होना चाहिए। अगला देखिए, इनमें से कौन कौन संघीय कर हैं? ठीक है, संघीय कर का मतलब जो केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं, तो अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है, संघीय कर कौन से हैं? एक तो निगम कर, कॉर्पोरेट टैक्स जिसको हम कहते हैं, सर्विस टैक्स जो सेवा कर होता है, और भूमि और भवन जो होते हैं, बिल्डिंग होती है, ठीक है, उनके ऊपर अगर टैक्स लगता है तो वो राज्य सरकार के अंडर आता है। तो संघीय कर कौन कौन से हैं? पहला और दूसरा ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा इसमें। अगला देखिए, भारत में राज्यों को संघीय वित्तीय सहायता किस आधार पर प्रदान की जाती है? ठीक, केंद्र सरकार के द्वारा राज्यों को जो सहायता प्रदान की जाती है वो किस आधार पर दी जाती हैं? तो हम अगर बात करें तो जो वित्तीय आयोग बने हुए हैं, ठीक है, वित्तीय आयोग क्या करता है? केंद्र और राज्य के बीच में आय का वितरण किस प्रकार से होगा उसके बारे में वो सिफारिशें देता है। तो केंद्र और राज्य के बीच में जो बंटवारा होता है, ठीक है, वो किस आधार पर होता है? किसी राज्य की जनसंख्या कितनी है, ठीक है, उस राज्य के द्वारा कर उगाने के क्या प्रयास किए गए हैं, उस राज्य की कौन-कौन सी विशिष्ट समस्याएं होती हैं, ये सभी आधार होते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका इसमें कौन सा हो जाना चाहिए? ऑप्शन डी होना चाहिए।
फिर अगर देखें, भारतीय आयकर के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यह प्रगामी होता है, ठीक है, मतलब इनकम का लेवल अगर ज्यादा है तो टैक्स की रेट कम होती है, बिल्कुल सही है। फिर प्रत्यक्ष कर भी होता है, डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है, इनकम टैक्स जो होता है वो एक तरह से क्या है, डायरेक्ट टैक्स है, मतलब जो व्यक्ति चुकाएगा उसका भार उसी व्यक्ति के ऊपर पड़ेगा। यह आय लोचदार होता है, ठीक है, आय का जो लेवल है उसमें बदलाव के साथ साथ में ये बदलता रहता है। तो यहाँ पे आपके चारों ऑप्शन सही हैं, तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी। फिर अगला देखिए, कृषि आय पर कर, ठीक है, एग्रीकल्चर होती इनकम जो होती है उनके ऊपर टैक्स किसके द्वारा लगाया जाता है? तो मैंने आपको भी बताया था, ठीक है, एग्रीकल्चर जो इनकम होगी उस पर टैक्स लगाने का जो अधिकार होता है वो किसका होता है? देखो केवल जो इनकम टैक्स की हम बात करेंगे कृषि आय के अलावा वो केंद्र सरकार का भाग है, लेकिन कृषि आय के ऊपर अगर टैक्स लगाया जाता है तो वो किसके अंतर्गत आएगा, राज्य सरकार के अंतर्गत आएगा। तो करेक्ट आंसर आपका इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स कौन लगा सकती है, केवल राज्य सरकार। ठीक है, राज्य सरकार के में टैक्स कहाँ कहाँ लगा सकती है, मैंने बताया था भूमि के ऊपर, भूमि कर जिसको हम कहते हैं, वस्तुओं के क्रय विक्रय पर जिसको हम बिक्री कर कहते हैं, सेल टैक्स कहते हैं, भवनों के ऊपर हो सकता है, ठीक है, कृषि भूमि पर जो संपदा शुल्क हो सकता है, इसके अलावा विलासिता की वस्तुओं पर कर हो सकता है, टोल टैक्स मैंने आपको कहा था जैसे विज्ञापनों पर जो कर होता है, ये राज्य सरकार के विषय हैं। फिर अगला प्रश्न देखिए, वह कौन सा कर है जो केंद्र सरकार लगाए द्वारा लगाया जाता है और पूर्ण रूपेण राज्यों को दे दिया जाता है? ठीक है, लगाएगा कौन, केंद्र सरकार। ठीक है, लेकिन सारा का सारा जो पैसा है, ठीक है, वो किसको दे दिया जाता है, राज्य सरकारों को, पूर्ण रूप से राज्यों को दे दिया जाता है। तो इसके अंतर्गत आपका कौन सा आना चाहिए, ठीक है, वह कौन सा कर है जो केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है? तो देखिए ये सारे जो टैक्स हैं, ठीक है, वो कौन लगाती हैं, केंद्र सरकार। लेकिन इनमें से केंद्र सरकार पूरा यूज कौन सा करती है, जैसे कि आपका सीमा शुल्क है, ये पूरा केंद्र सरकार यूज करेगी। उपहार शुल्क है, ये भी केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है और पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के द्वारा प्रयोग किया जाएगा। रेलवे पैसेंजर कर, जो टर्मिनल टैक्स होता है वो भी केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है। ठीक है, टर्मिनल टैक्स कौन सा होता है, रेल हो गया, समुद्र हो गया, वायु मार्ग हो गया, ठीक है, उनके ऊपर जो यात्री हैं, जो माल है, उन पर जो टैक्स लगाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, एक तरह से टर्मिनल टैक्स कहते हैं, रेलवे पैसेंजर कर कह सकते हैं। तो ये भी एक तरह से केंद्र सरकार के द्वारा प्रयोग किया जाता है। जो संपदा शुल्क है, ठीक है, वो पूर्ण रूप से राज्यों को दे दिया जाता है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है, केंद्र सरकार को तंबाकू और तंबाकू उत्पादों पर जीएसटी के अतिरिक्त क्या लगाने का अधिकार है? ठीक है, जीएसटी की बात की गई यहाँ पे, तो जीएसटी तंबाकू और तंबाकू उत्पादों पर जीएसटी के साथ में और सरकार क्या लगाने का अधिकार है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उत्पाद शुल्क। ठीक है, उत्पाद शुल्क जो केंद्र सरकार है वो जीएसटी लगाएगी अगर तंबाकू और तंबाकू उत्पादों पर, तो इसके साथ साथ में वो उत्पाद शुल्क भी लगाने का अधिकार उनके पास में होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बिक्री कर का केंद्र तथा राज्यों के मध्य विभाजन नहीं होता है। बिल्कुल सही है, मैंने आपको बताया था कि जो सेल टैक्स होता है, बिक्री कर लगाने का जो अधिकार है, ठीक है, बिक्री कर क्या होता है, वस्तुओं के क्रय विक्रय पर जो टैक्स लगता है वो किसका विषय है, राज्य सरकार का। तो राज्य सरकार को जो भी आय प्राप्त होगी वो उसी को हो, उसी के पास रहेगी। केंद्रीय उत्पादन शुल्क एक विभाजनीय कर है जिसका विभाजन केंद्र व राज्य सरकारों के मध्य होता है। ठीक है, यहाँ पे उत्पादन शुल्क की बात की गई है, केंद्रीय उत्पादन शुल्क, ठीक है, एक विभाजनीय कर है जिसका विभाजन केंद्र और राज्यों के मध्य में होता है। तो यहाँ पे आपका केवल पहला ही सही होना चाहिए, ऑप्शन ए होना चाहिए। ठीक है, फिर भी इसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अगला है, भारत में केंद्र सरकार की कर आय के दो सबसे बड़े स्रोत। ठीक है, केंद्र सरकार को जो इनकम मिलती है, पैसा आता है, रेवेन्यू होती है, इनमें से सबसे दो बड़े स्रोत कौन से हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर मेरे हिसाब से होना चाहिए ऑप्शन ए होना चाहिए। ठीक है, निगम कर और केंद्रीय उत्पाद कर जो होता है वो केंद्र सरकार की आय के प्रमुख स्रोत होंगे। उपहार कर व व्यय कर लगाने का अधिकार किसके पास में है? ठीक है, अभी ऊपर भी हमने देखा था गिफ्ट टैक्स जो होता है या व्यय कर एक्सपेंडिचर टैक्स जो होता है, उसका जो अधिकार होता है वो किसके पास में होता है? केंद्र सरकार के पास में होगा।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान की सप्तम अनुसूची की प्रथम सूची में उल्लेखित मद संख्या 82 से 92 ए तक के कर संघीय कर हैं। बिल्कुल सही, प्रथम सूची में उल्लेखित, हाँ सप्तम सूची, ठीक है, संविधान की देखो सातवीं जो सूची है उसकी प्रथम सूची में उल्लेखित मद संख्या 82 से 92 8 तक के जो भी कर हैं वो कौन से होंगे? संघीय कर, मतलब केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाएंगे और उनसे जो भी आय प्राप्त होगी वो भी किसकी होगी? केंद्र सरकार की, ठीक है, जिसको हम संघीय प्रथम सूची को एक तरह से हम क्या कह सकते हैं? संघीय सूची, ठीक है। प्रथम सूची कौन सी होती है आपकी? संघीय सूची, और इसमें जो टैक्स हैं जो भी लगाए जाएंगे केंद्र सरकार के द्वारा और जो भी आय प्राप्त होगी वो किसकी होगी? केंद्र सरकार की होगी। तो 82 से लेकर 92 8 तक ये सारा मतलब सही है बिल्कुल। और उपरोक्त प्रथम सूची को संघीय सूची भी कहा जाता है। तो दोनों कथन यहाँ पे आपके सही हैं, तो करेक्ट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भारत में केंद्रीय सरकार के प्रमुख कर राजस्व, ठीक, कर राजस्व मतलब टैक्स रेवेन्यू, जो टैक्स है, तो इनकम टैक्स होता है, कॉर्पोरेशन टैक्स होता है, ब्याज की प्राप्ति को हम टैक्स में शामिल नहीं करेंगे तो पहला ऑप्शन नहीं होना चाहिए। दूसरे ऑप्शन में भी आपको ब्याज की प्राप्ति दे रखी है, ये भी नहीं होना चाहिए। टैक्स वाला कौन कौन से ऑप्शन है आपके? सी और डी में जो ऑप्शन दे रखे हैं वो टैक्स हैं, लेकिन देखिए बिक्री कर जो है वो किसका होता है? राज्य सरकार का। तो देखिए पहले तीन ऑप्शन आपके नहीं हो। फिर इनकम टैक्स केंद्र सरकार का है, निगम कर भी केंद्र सरकार का है, सीमा शुल्क, एक्साइज ड्यूटी जो होती है और उत्पादन शुल्क, ये सारे केंद्र सरकार की आय के स्रोत हैं। Correct answer option D. Next देखिए, निगम कर का जो कॉर्पोरेट टैक्स होते हैं, निगम कर, ठीक है, वो किसके द्वारा लगाए जाते हैं? केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं। और संपूर्ण आय जो प्राप्त होती है वो भी किसके पास में होती है? उसकी केंद्र सरकार के पास में ही होती है। तो यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन गलत है, राज्य सरकार का आ गया। उद्ग्रहण संघ करता है और संग्रह तथा विनियोग राज्य करता है, नहीं, बिल्कुल गलत है ये, ठीक है। इनको इकट्ठा भी कौन करता है? केंद्र सरकार। उनका प्रयोग जो है वो भी किसके द्वारा किया जाता है? केंद्र सरकार के द्वारा ही किया जाता है। देखिए तीसरा ऑप्शन है उद्ग्रहण संघ करता है और उसका सहभाजन संघ तथा राज्य करता है, ये भी नहीं है। उद्ग्रहण संघ करता है मतलब इकट्ठा लगाने का काम संघ करता है, केंद्र सरकार बिल्कुल सही है और वही पूर्णतः उसका स्वामी होता है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
कर एक प्रकार का अनिवार्य अंशदान है जिसे करदाता बिना किसी प्रतिफल के सरकार को कराधान से संबंधित होने के लिए देता है। तो ये देखिए जो टैक्स है उसकी डेफिनेशन दी गई है कि कर एक तरह से क्या है, कंपलसरी पेमेंट है, अनिवार्य भुगतान है, जो करदाता को बिना किसी लाभ की आशा के एक तरह से सरकार को चुकाना होता है। तो ये आपका कर की जो डेफिनेशन है बिल्कुल सही है। फिर उपकर तथा अधिभार, अधिभार दोनों ही किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए राजस्व उगाही के लिए लगाए जाते हैं। तो ये भी बिल्कुल सही है। एक तो सरकार क्या करती है, टैक्स लगाती है जिनसे सरकार को आय की प्राप्ति होती है, लेकिन किसी विशेष उद्देश्य को पूरा करने के लिए सरकार क्या करती है, उपकर का भी सहारा लेती है और किन्हीं किन्हीं वस्तुओं के ऊपर वो क्या करती हैं, अधिभार भी वसूल करती हैं। तो यहाँ पे दोनों कथन आपके सही हैं। तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर आज का जो हमारा अंतिम प्रश्न है, मॉडवेट से तात्पर्य है, ठीक है, मॉडिफाइड वैल्यू एडेड टैक्स। एक तो होता है वेट, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका कौन सा आंसर जो है ऑप्शन है सही होना चाहिए, वेट। मॉडवेट के बारे में, मॉडवेट क्या होता है, केवल अगर हम वेट की बात करें तो वेट एक तरह से क्या होता है, जो उत्पादन होता है उसके प्रत्येक स्तर पर एक तरह से कर लगाया जाता है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन तो आपका आंसर हो जाएगा वेट का, लेकिन हमें यहाँ पे पूछा हुआ है मोडवेट, ठीक है, मोडवेट मॉडिफाइड जो किया गया उसमें एक तरह से क्या है कि जो उत्पादन शुल्क है वो केवल अंतिम वस्तुओं जो फाइनल गुड्स होती हैं उस पे ही लगाया जाता है। तो इसमें आंसर आपका क्या होना चाहिए, ऑप्शन सी होना चाहिए। तो आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम आगे और भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से अलग-अलग टॉपिक के जो वीडियो हैं उनको हम देखेंगे।